हेलो दोस्तों वेलकम बैक माई टू न्यू ब्लॉग आप सभी का स्वागत है मेरे आज के न्यू ब्लॉग में जैसा कि आज मैं गया हूं हमारी घरे के पास में एक तिमूल का पेड़ तो यह तिमूर जो खाता है वह अच्छा होड़ा है पेड़ के लिए इसे वैसे अंजीर भी बोलते हैं जो अंजीर बनाए रहते हूं कि बजारों में वह अंजीर से ही बनता देखो यह तिमूर रहना है देखो पूरा पका हुआ है अभी मैं इसे खोड़ के भी दिखाएगा आपको कि देखो पूरे लाल हो रहे ना एकदम और इना दोस्तों बड़े टेश्टी ह इसकी आप चाहे तो सब्जी भी बना करके खा सकते हैं इसकी सब्जी भी बहुत बहतरीन होती है है अब लोग जितना से कार आट एंगे से वन करें तो आप स्वस्थ रहेंगे पहले कहोता था पुराने हम इसे fon बमार, बहहतकरों हुते हैं और बेड्म ऐठी आखी ये पहले से काफी लोग खाए करते थें तो मैं क्या कोई बीमारी कभी हुआ नहीं करती दी चलो अब हमनी तोड़ते हैं गडू देखते हैं अच्छे से जोई कही मिलता है इत्धा तो फह वह मदो मख्थी त्यारी काफी लेगी हुए इसमें पिर आपको दिखाते हैं अगे बाद इसका स्वाथ कैसा है कैसा होता है करके जैसे इनकी में तोड़ लेता है कि इनकी तोड़ दिये रहे हैं यह ना ऐसी और तोड़ता हूं मैं खुप सारे अधिक है इस बनने रहों अब मस्तरी जैसे अभी मैं चड़ा हूँ पेड़ी में चड़ा हूँ मैं तेर सी विडियो बना रहा हूं और दूसरा मैंने तोड़ा तैसे की यह देख सकते हैं आप वीचे से एक दम च्टा पक रहा है तो पूरा इसमें पक गया है ने अच्छी प अपलोग खाई एकड़ा हूँ और जिसने अंजीर अंजीर क्या होता है मार्केट में याते हैं तो इसी क्या हिए अंजीर बनता है तो फुका अगरे एक माला जैसी बना देते हो लो जूसमें पैक कर देते हैं विए इतने सारे तोड़ी हैं क्योंकि मैं और दिन रोज खाऊंगा इनको और इनके लिए चाहिए तो थोड़ा बचा के रखोंगा इतने सारे तोड़ चुका हूं अब मैं पेड से उत्रूंगा नीचे की तरफ अब इधर भी हो रहा है देख सकते हैं यह बहुत अच्छी जिए और शरीर के लिए काफी लाब्दाइक जो इसके बिसे में जानता है उसका खुब फरियुक करता है और हमेशा स्वस्त रहता है मस्त रहता है आप लोगी स्वस्त रहिए मस्त रहिए एकदम यह छोटी छोटे हैं नहीं हरे वाले यह बहुत अच्छे होते हैं इसकी सब्जी बनती है और इसकी सब्जी भी खानी चाह तो इसके जो पत्ते होते ना यह पूजा पार्ट में पूजा पार्ट में इसके पत्तल बना जाते हैं पूजा पार्ट में देवताओं के लिए इसके पत्तल बना जाते हैं और उसी में इसे रखा जाता है देवताओं का जो भी नवे दित्तियादी होता है वो सब हमारे उत् तुम फाइनली पेल से उतर गया हूं नीचे यह पेल देख सकते हूं आप यहां चड़ा था में उपपर इधर से दिखाता हूं आपको अच्छी से यह पेल बहुत बड़ा देख सकते हां इसके जो पत्ते होते हैं ना काफी कुजा पाठिटियादी में भी काम आते हैं जब उतराखंड में यह सावन का मेहना लगता है तो यह क्याना चारोतरप की जो हर्याली है यह हर्याली को कि इस पहाड को और खुबसुर्प बना देटी है और हर्याली की जड़ है जल जब बरसता है तो ये स्वतह ही जो पिर्थवी जो सुकी हुई है ना पिर्थवी ये पिर्थवी स्वतह फिर हरित होने लग जाती है क्योंकि पिर्थवी की प्राण जो है जल है पिर्थवी को जल मिल जाए तो प्राण स्वतह उतनी प्राण आने लग जाते हैं देखो पूरी फिर्थिवी हरी भरी हो गई है कि कि एकड़न मस्त जब्रतस्त法 मारा बीना कोट बीना गाउं है चोटासा एक छोटा सा गाउं बीना और बहुत अच्छा गाउं और यहां पर देखो ड़ें लोगों कीए हलदी की खेटी हलदी केति होती है गुड़ायी तो मैं आपको दिखाता हूं यह तोड़के देखो आप कितना जबरतस्त है नहीं है कितना स्वाधिष्ट होगा सूच सकते हो मीठा होता है कि बहुत टेश्टी होता है बहुत अक्छा होता है अब खाकिस का स्वाध बताओं आपको कैसा है कि खेल बोड़न हमारे पहाद में से गिष्टे होता है वह अक्षा होता है आप लोग खा के खाने में बहुत अबत अच्छा होता है आप लोग खाएंगे ना तो सच में बहुत आनगा और फट के लिए बहुत अच्छी दवा कि अमने गय fidget क्या तक हैं आपको इसका पेट पेट दिख्ड और में आपको एक देडू होता है। वो कहते हैं ना बेडू पाको बारू मासा नरन काफल पाको चेता मेरी छेला एक गाना भी है तो बहुत जबर्दस्ती है आपको बेडू खिलाओंगो ना तो आपको बहुत मैयाएगा आप उसे देखेंगे ना लाल एक दम काला होता है बहुत सुन्दर होता है कोशिस करता हम भी वहाँ जाने की जा रहा हूं अगर जाओंगा तो आपको जरूरी खिलाओंगो हाँ